हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, अब हम एनालिसिस करेंगे निफ्टी 50 के बारे में। दोस्तों, बैंक निफ्टी के एनालिसिस की वीडियो आपको चैनल पे अपलोड कर दी गई, आप जाके देख सकते हैं। साथ ही साथ मैंने आपको आज एक अलग से वीडियो भी प्रोवाइड की है, जो है सिंपल लॉजिक के बारे में, बैंक निफ्टी के लॉजिक और निफ्टी 50 के लॉजिक। ये इसमें एक्सप्लेन किए गए हैं कि कहाँ पे सपोर्ट बन रहा है, कहाँ पे रेजिस्टेंस बन रहा है, कहाँ पे सप्लाई जोन को कैसे पहचानना है, एंट्री पॉइंट्स कैसे ढूंढने हैं, काफ़ी चीज़ें यहाँ पे डिस्कस की गई है। हम सोच रहे हैं कि ये सीरीज हर रोज़ आपको एक वीडियो प्रोवाइड की जाए, यानी कि जब मार्केट खुलता है तब, उसके बाद जब मार्केट बंद हो जाता है तब पूरे दिन का एनालिसिस किया जाए कि क्या-क्या अपॉर्चुनिटी थी, कहाँ पे सप्लाई जोन आ रहा है, क्या सिचुएशन थी, काफ़ी कुछ चीज़ें डिस्कस किए जाए। तो इसलिए एक बार इस वीडियो को जाके देख लेना और समझने की कोशिश करना चीज़ों को कि क्या-क्या चीज़ें एक्सप्लेन की गई है। इसके एंड में भी मैं इस वीडियो को लगा दूंगा, इस वीडियो के एंड में भी, और नहीं तो आप चैनल पे जाके देख सकते हैं। आइए फिलहाल हम डिस्कशन करते निफ्टी 50 का डिस्कशन करते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे आपको मार्केट में एक गैप अप ओपनिंग दिखाई दी, हल्की सी गैप अप ओपनिंग थी। यहाँ पे मार्केट का एक रेजिस्टेंस जोन बना, इवन यहाँ पे एक सप्लाई जोन भी है जहाँ से आप देखेंगे सीधे सीधे ये चीजें आपके साथ डिस्कस भी की गई थी कि यहाँ से सेलर्स आपको हावी होते हुए दिखाई दिए और सीधे मार्केट को पुश करके नीचे की तरफ ले गए। यहाँ पे एक हल्की सी रुकावट देखने को मिली। रीजन आपको पता ही है, मैंने लॉजिक वाले वीडियो में एक्सप्लेन किया क्योंकि यहाँ पे एट्थ का भी डे हाई था, तो यहाँ पे मार्केट सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा था, इसका ब्रेकडाउन मिला, यहाँ पे भी एक सेलिंग अपॉर्चुनिटी मिली। सीधे सीधे आपके लिए टारगेट डे लो हो सकते हैं। यहाँ पे आपको सेवंथ का भी और एट्थ का भी डे लो आपको इसी जोन में दिखाई दे रहा है और इसी जोन में मार्केट कुछ देर रुका भी, फिर इसका ब्रेकडाउन दिया, तो यहाँ पे आपको एट्थ के भी डे लो का ब्रेकडाउन मिल रहा है और सेवंथ के भी डे लो का ब्रेकडाउन मिल रहा है। तो आपके लिए यहाँ पे डे लो के ब्रेकडाउन वाली स्ट्रेटेजी भी काम कर रही है और आपको काफी अच्छी गिरावट भी देखने को मिली। लेकिन फिलहाल यहाँ पे सवाल उठता है मंडे के लिए हमारी क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, किस तरीके से हम मार्केट को देख रहे हैं, किस तरीके से हम चीजों को प्लान कर सकते हैं, इन चीजों को डिटेल में डिस्कस करते हैं। आइए शुरुआत करते हैं। यहाँ पे जो हम पहला डिस्कशन करेंगे, अगर गैप अप ओपन हुआ मार्केट उस सिचुएशन पे क्या करना है। दूसरा डिस्कशन करेंगे, अगर गैप डाउन ओपन हुआ उस, उस सिचुएशन पे क्या करना है, या फ्लैट ओपन होकर मार्केट ने पॉजिटिव मोमेंटम दिखाया उस पे क्या करना है, या फ्लैट ओपन होकर मार्केट ने नेगेटिव मोमेंटम दिखाया इस पे क्या करना है। इन चार सिनेरियोज को हम यहाँ पे डिस्कस करने की कोशिश करेंगे, समझेंगे इन चीजों को। क्लियर है? अब यहाँ पे हम आगे बढ़ते हैं और समझते हैं पहले डिस्कशन को। अगर मार्केट गैप अप ओपन होता है, जैसे कि आपको पता है ये एक सप्लाई जोन है, यहाँ पे मैंने मार्क कर रखा है 18,550 पे एक रेजिस्टेंस बनेगा। अगर मार्केट समवेयर इसी जोन में आपको गैप अप ओपनिंग देता है, तो ये एक रिजेक्शन का कारण हो सकता है। मार्केट इस गैप को फिल करके नाइन्थ का डे लो भी आपको दिखा सकता है। ये हायर पॉसिबिलिटी है, क्योंकि यहाँ पे हमें क्या दिखाई दे रहा है, एक मजबूत सप्लाई जोन दिखाई दे रहा है और एक मजबूत रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है। क्योंकि अगर आप सपोर्ट की बात करोगे, 29 को इस जोन में सपोर्ट लिया गया था, सीधे मार्केट बाउंस किया था। फिर आप देखेंगे सेवंथ को भी इस जोन में एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट दिखाया गया था, एट्थ को भी मार्केट ने इसी जोन में सपोर्ट लेके बाउंस किया। बार बार मार्केट आया था इसका ब्रेकडाउन देने के लिए, लेकिन सपोर्ट लेके बाउंस ही करता रहा। इवन नाइन्थ को भी मार्केट जब इस जोन में आया काफी देर तक स्टक रहा, एक साइडवेज मोमेंटम दिया, फिर जाके एक अच्छे खासे वॉल्यूम और अच्छे खासे मोमेंटम के साथ इसका ब्रेकडाउन दिया। आप देख सकते हैं कितनी बड़ी आपको कैंडल दिखाई दे रही। तो पहली पॉसिबिलिटी क्या है, अगर मार्केट इस जोन में आपको गैप अप ओपन दिखाता है तो पॉसिबिलिटी है मार्केट इस गैप को फिल करने की कोशिश करेगा। लेकिन यहाँ पे अगर कोई प्राइस एक्शन क्रिएट हो जाता है, फॉर एग्जांपल मार्केट इस गैप में ओपन हुआ और फिर आपको एक ऊपर की तरफ मोमेंटम दिया, तो तब भी ट्रैप नहीं होना है, बाइंग बिल्कुल भी नहीं करनी है। अगर मार्केट वापस आता है, इस जोन को रिटेस्ट करता है और सपोर्ट लेके फिर मोमेंटम दिखाता है, तो वो आपके लिए बाइंग अपॉर्चुनिटी हो सकती है। लेकिन इसमें जो आपके अगले रेजिस्टेंस रहेंगे वो रहेंगे एट्थ का डे हाई, ये भी एक सप्लाई जोन है। आप यहाँ पे देखेंगे जो नाइन्थ का डे हाई है ये भी एक सप्लाई जोन है, यानी कि ये जो जोन रहने वाला है इसमें बार-बार आपको कदम कदम पर रेजिस्टेंस दिखाई देंगे। यानी कि जो ये 18,600 टू 18,700 वाला जोन है, इस पे कदम कदम पे ये रेजिस्टेंस से भरा हुआ है जो आपको रोक सकता है या मार्केट के मोमेंटम को ऊपर जाने से रोक सकता है। यहाँ पे अगर आपने मेरी प्रीवियस वीडियोस देखी होगी, मैंने एक रेजिस्टेंस लाइन भी आपको बताई थी। मार्केट ने नाइन्थ को उसका ब्रेकआउट देने की कोशिश की थी, दिया भी, लेकिन फिर से इस पे रेजिस्टेंस लेके मार्केट फिर से गिर गया। हालाँकि एट्थ के लास्ट में भी मार्केट ने इसका ब्रेकआउट दिया था और नाइन्थ को इससे ऊपर प्राइस सस्टेन नहीं हो कर पाया और मार्केट इसे ही ट्रेंड लाइन को फॉलो करता हुआ चल रहा था। यहाँ पे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया था, फिर यहाँ पे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया था, फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं, और एट्थ को भी मार्केट ने रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया था और नाइन्थ को भी इस जोन में मार्केट रेजिस्टेंस की तरह आपको एक्ट करते हुए दिखाई दिया था। तो ये चीज आप समझ गए, ऊपर के जोन भी समझ गए, दोनों रेजिस्टेंस जोन समझ गए। लेकिन अगर मार्केट फ्लैट ओपन होके पॉजिटिव मोमेंटम दिखाता है, उस सिचुएशन पे भी पहला रेजिस्टेंस यही जोन बनने वाला है 18,550, क्योंकि यहाँ पे डे लो भी है काफी। आप यहाँ पे देखेंगे, अ, सेवंथ का डे लो इस जोन में है, एट्थ का डे लो इस जोन में है, नाइन्थ को भी हमें यहाँ पे एक साइडवेज मोमेंटम देखने को मिला था। उससे पीछे जाएँगे 29 का भी डे लो इसी जोन में है और उससे पीछे भी आपको यहाँ पे काफी रेजिस्टेंस और सपोर्ट दिखाई दे चुके।
ज्यादा पीछे नहीं जाते, हम सिर्फ इतने का ही डिस्कशन कर लेते हैं। तो ये सिचुएशन रहेगी, अगर इसका ब्रेकआउट आया फिर से मार्केट इसी जोन में आ जाएगा, जो 18,600 टू 18,000 जो ये, अ, 700 वाला जोन मैंने आपको बताया है, ये काफी इंपॉर्टेंट रहेगा एक रिजेक्शन के मामले में। इस चीज पे आपकी खास नजर होनी चाहिए। यहां तक चीजें क्लियर है, कॉन्सेप्ट क्लियर है। आइए आगे बढ़ते हैं। अगर गैप डाउन ओपनिंग हुई, उस चीज का भी डिस्कशन करते हैं। अगर मान लो गैप डाउन ओपनिंग आपको मिलती है नाइन्थ के डे लो पे, यानी कि 18,400 के अराउंड, तो जैसे कि हमें पता है कि ये एक सप्लाई जोन है, यहाँ पे नाइन्थ को भी मार्केट ने सपोर्ट लेके एक बाउंस किया है, और जो ये राउंड फिगर होते हैं इन पे खास नजर होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारी उसमें बायर्स बैठे रहते हैं, सेलर्स बैठे रहते हैं जो मार्केट को रिवर्स कर सकते हैं। ऐसी सिचुएशन हमने 28 को भी देखी थी। अगर आप 28 को ऑब्जर्व करेंगे, इसी जोन से आपको ये पहली कैंडल देखो कितना बड़ा वॉल्यूम आपको यहाँ पे दिखाई दिया, कितना बड़ा बाउंस आपको यहाँ पे दिखाई दिया, ये सारी चीजें आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है। क्लियर है? तो यहाँ पे हमें क्या दिखाई दे रहा है, एक सपोर्ट जोन आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो यहाँ से मार्केट ने बाउंस किया है। तो अगर गैप डाउन ओपनिंग होती है इस जोन में तो हमें क्या करना है, हमें देखना है तुरंत ही। आपको इसका मतलब ये नहीं है कि गैप डाउन ओपनिंग होगी आप यहीं से तुरंत बाय, बाय करके बैठ जाए कि मार्केट तो ऊपर आएगा, बाउंस करेगा, क्योंकि पहले भी सप्लाई जोन है। ऐ जब भी किसी सप्लाई जोन में मार्केट जाता है आपको प्राइस एक्शन का इंतजार करना चाहिए कि प्राइस एक्शन क्या बन रहा है या किस तरीके से आपको मोमेंटम करना है, इन चीजों पे आपका फोकस होना चाहिए। तो यहां पे आपको क्या देखना है कि प्राइस किस तरफ मोमेंटम करता है। अगर यहां पे आपको मार्केट इसकी गैप डाउन देने की गैप डाउन ओपनिंग देता है तो उस पे क्या करना है, अगर मार्केट वापस आके इसे रिटेस्ट करके गिरावट दिखाता है तो एक सेलिंग अपॉर्चुनिटीज मिलेगी, या फिर आपको यहाँ पे कोई बियरिश कैंडलस्टिक पैटर्न दिखाई देता है या कोई बियरिश चार्ट पैटर्न आपको दिखाई देता है, तब आपको यहां से सेलिंग अपॉर्चुनिटीज मिल सकती है। लेकिन अगर मार्केट यहां पे सपोर्ट लेके एक बड़ी कैंडल बना देता है तो गलती से ना तो बाइंग करना और ना ही सेलिंग करना, इस चीज पे आपकी खास नजर रहनी चाहिए। क्लियर है यहां पे? क्योंकि पहले आप मार्केट का मोमेंटम बनने देना, बड़ी कैंडल आई तब भी गलती से ट्रेड नहीं करना है। क्लियर है? अगर गैप डाउन होके यहां पे कोई प्राइस एक्शन क्रिएट हुआ तभी आपको कोई ट्रेड करना है। इस सिचुएशन पे क्या रहेगा, अगर फ्लैट ओपन होके मार्केट ने आपको नेगेटिव मोमेंटम दिखाया, उस सिचुएशन पे 18,400 ही आपके लिए पहला सपोर्ट बन जाएगा। अगर इसका ब्रेकडाउन रहा तो 18,350 आपके लिए अगला यहां पे सपोर्ट बन जाएगा। क्लियर है? यहां तक तो कोई कंफ्यूजन नहीं है ना, सारी चीजें क्लियर है। अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और यहां पे डिस्कशन करते हैं बाकी चीजों का।
अब यहाँ पे हम समझने की कोशिश करते हैं नो ट्रेडिंग जोन को। यहाँ पे आप देखेंगे आपको दो रेड लाइन दिखाई दे रही है। ऊपर लेवल लाइन की बात करेंगे 18,529 की है, नीचे लेवल लाइन की बात करेंगे 18,455 की है। जब तक मार्केट आपको इस जोन में दिखाई देता है आपको मार्केट में कोई भी पोजीशन नहीं बनानी चाहिए, आपको मार्केट को जस्ट ऑब्जर्व करना चाहिए। अगर मिलता है आपको इसका ब्रेकआउट प्राइस ऊपर सस्टेन करता है तो आपको मिल सकती है बाइंग अपॉर्चुनिटीज। वहीं पे अगर मिलता है आपको इसका ब्रेकडाउन प्राइस नीचे सस्टेन करता है तो आपको मिल सकती है सेलिंग अपॉर्चुनिटीज। लेकिन ऊपर की तरफ हमारे क्या लेवल रहेंगे, नीचे की तरफ क्या लेवल रहेंगे, एक नजर हम पिवट पॉइंट पे डाल लेते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे अगर निफ्टी 50 में आपको एक पॉजिटिव मोमेंटम देखने के लिए मिल गया, ऐसी स्थिति में जो हमें पहला रेजिस्टेंस नजर आ रहा है ये 18,556 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका ब्रेकआउट मिलता है जो आपको दूसरा रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है ये 18,590 पे आपको दिखाई दे रहा है। अगर आपको इसका ब्रेकआउट मिलता है जो आपको तीसरा रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है, तीसरा रेजिस्टेंस बताने से पहले मैं आपको बता दूं आपके लिए किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है, ये जस्ट educational पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपका होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। जो यहाँ पे हमें तीसरा रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है 18,623 पे आपको तीसरा रेजिस्टेंस यहाँ पे दिखाई दे रहा है। वही बात करेंगे निफ्टी 50 में अगर आपको दिखाई देता है नेगेटिव मोमेंटम, उस सिचुएशन पे जो हमें पहला सपोर्ट नजर आ रहा है 18,446 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका ब्रेकडाउन मिलता है जो आपको दूसरा सपोर्ट दिखाई दे रहा है 18,419 पे आपको दूसरा सपोर्ट दिखाई दे रहा है। अगर आपको इसका भी ब्रेकडाउन मिलता है जो आपको तीसरा सपोर्ट दिखाई दे रहा है 18,360 पे आपको यहाँ पे तीसरा सपोर्ट दिखाई दे रहा है। दोस्तों इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट करके मुझे बताइएगा कि एनालिसिस आपकी कितनी मदद कर रहे हैं। साथ ही साथ अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कीजिएगा, जिससे आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकेंगे। फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.